आज हम बात करेंगे विश्व प्रसिद्ध रचना the Zahir का हिंदी अनुवाद। Zahir paulo Coelho की बुक है। अरबी भाषा में Zahir का अर्थ है मौजूद। उसका नाम एस्थर है। वह युद्ध संवाददाता है जो इराक से अभी अभी इसलिए लौटी है कि उस देश पर हमला होने ही वाला था। उसकी उम्र तीस साल है, शादीशुदा है पर बच्चे नहीं है और वह एक आदमी है जिसकी कोई पहचान नहीं है। उम्र होगी तेईस और पच्चीस के बीच। उसका रंग सांवला और नाक नक्श मंगोलों जैसे। दोनों को अंतिम बार रू फाउबोर्ग एस्ट होनरे कैफे में देखा गया था। पुलिस को बताया गया था कि वे पहले भी मिले थे, लेकिन कितना अक्सर मिलते थे यह किसी को मालूम नहीं। एस्थर ने हमेशा कहा कि जो आदमी जो अपनी सही पहचान मिखाइल नाम के पीछे छिपाया था, एक बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति था, पर उसने यह कभी नहीं बताया कि वह उसके पत्रकारिता के कैरियर के लिए महत्वपूर्ण था या औरत औरत होने के नाते। पुलिस ने बाकायदा तहकीकात शुरू की, अनेक बातों पर गौर किया गया। ब्लैकमेल, अपहरण या उसके साथ साथ हत्या, इनमें से कोई भी संभावना खारिज नहीं की जा सकती थी, क्योंकि सूचना हासिल करने की खातिर उसका अक्सर दो ऐसे लोगों से संपर्क होता ही था जिसके तार आतंकवादियों से जुड़े थे। उन्होंने पता लगाया कि गायब होने के पहले वाले हफ्तों में उसने अपने बैंक अकाउंट से लगातार पैसे निकाले थे। जांच करने वाले को लगता था कि ये पैसे सूचना प्राप्त करने के लिए दिए गए होंगे। उसने बदलने के लिए कपड़े तक साथ नहीं लिए थे और काफ़ी अजीब बात यह थी कि उसका पासपोर्ट भी नहीं मिल रहा था। वह अजनबी था, बिल्कुल नौजवान, और पुलिस के पास उसका कोई रिकॉर्ड नहीं था और न ही उसकी शिनाख्त का कोई सुराग। वह एस्थर है, तीस साल की पत्रकारिता के लिए उसे दो अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार मिल चुके हैं और वह शादीशुदा है। मेरी पत्नी। मैं तत्काल ही संदेह के घेरे में आ गया। मुझे हिरासत में ले लिया गया क्योंकि मैंने यह बताने से इनकार कर दिया था कि उसके गायब होने वाले दिन मैं कहाँ था। लेकिन अभी अभी एक जेल अधिकारी ने मेरी कोठरी का दरवाज़ा खोला, यह कहते हुए कि मैं आज़ाद हूँ। और मैं आज़ाद क्यों हूँ? क्योंकि आजकल हर कोई हर किसी के बारे में हर चीज़ जानता है। आपको पूछना भर है और जानकारी हासिल हाजिर है। आपने अपनी क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल कहाँ किया था? आपने अपना वक्त कहाँ गुजारा था? किसके साथ सोए थे आप? मेरे मामले में यह और भी आसान था। मेरी बीवी की दोस्त एक औरत, वह भी पत्रकार और तलाकशुदा, इसलिए उसे बताने में फ़र्क नहीं पड़ता था कि वह मेरे साथ सोई थी। जब उसने सुना कि मुझे हिरासत में ले लिया गया है तो वह मेरी ओर से गवाह के तौर पर आई।
उसने ठोस सबूत पेश किए कि उस दिन और एस्थर के गायब होने वाली रात को मैं उसके साथ था। मैं चीफ इंस्पेक्टर से बात करता हूँ, जो मेरा सामान वापस करता है और यह कहते हुए माफ़ी माँगता है कि मुझे जो हिरासत में रखा गया वह पूरी तरह कानूनी था और मेरे पास सरकार पर आरोप लगाने का कोई आधार नहीं है। मैं कहता हूँ, ये सब करने का मेरा थोड़ा सा भी इरादा नहीं है और मुझे अच्छी तरह पता है कि जब हमने कोई जुर्म नहीं किया होता है, तब भी हम लगातार संदेह के दायरे में और चौबीसों घंटे निगरानी के नीचे बने रहते हैं। आप जाने को आज़ाद है, वह जेल अधिकारी के शब्दों को दोहराता हुआ कहता है। मैं पूछता हूँ, क्या यह मुमकिन नहीं कि मेरी बीवी को सचमुच ही कुछ हो गया हो? उसने मुझसे एक बार कहा था कि उसकी यह बात समझ में आती थी कि जो आतंकवाद की भीतरी दुनिया और उसके संपर्कों के विस्तृत जाल का जानकार होता है, उसे कभी कभी ऐसा महसूस होता है कि उसका पीछा किया जा रहा है। इंस्पेक्टर विषय बदलता है, मैं जोर देता हूँ, पर वह कुछ नहीं कहता। मैं पूछता हूँ कि क्या वह अपनी पासपोर्ट पर सफ़र कर सकती है? वह कहता है, बिल्कुल, क्योंकि उसने कोई अपराध नहीं किया है। वह खुलेआम इस देश से जा सकती है और यहाँ आ सकती है। हो सकता है वह फ्रांस में नहीं हो। क्या आपको लगता है कि वह आपको उस औरत के कारण छोड़ गई जिसके साथ आप सोते रहे हैं? इससे आपका कोई वास्ता नहीं, मैं जवाब दिया। इंस्पेक्टर सेकंड भर को रुकता और गंभीर हो जाता। वह कहता है कि मुझे रोज़मर्रा के पुलिसिया तौर तरीकों के तहत गिरफ्तार किया गया था और यह भी कि मेरी पति पत्नी के मेरी पत्नी के गायब होने पर उसे खेद है। वह खुद शादीशुदा है, हालाँकि उसे मेरी पुस्तकें पसंद नहीं, तो वह इतना अज्ञानी नहीं जितना कि दिखता है। उसे पता है कि मैं कौन हूँ, पर वह मेरी जगह खुद को रख कर सोच सकता है कि मुझ पर क्या गुजर रही होगी। मैंने जब उससे पूछा कि अब मुझे क्या करना चाहिए, तो उसने अपना कार्ड देते हुए कहा, अगर मुझे कुछ पता चले तो उससे संपर्क करूँ। इस दृश्य को मैंने दर्जनों बार फिल्मों में देखा है और मैं जानता हूँ कि इंस्पेक्टरों को हमेशा इससे ज़्यादा मालूम होता है जितना वे कहते हैं कि उन्हें मालूम है। वह मुझसे पूछता है कि क्या उस आदमी से कभी मिला हूँ जो एस्थर के साथ उस समय था जब वह अंतिम बार जिंदा देखी गई थी। मैंने कहा कि मैं उसका कोड नाम जानता हूँ, पर उसे व्यक्तिगत तौर पर नहीं जानता था। वह तहजीब से पूछता है कि क्या हमारी कोई पारिवारिक समस्याएँ थी। मैं कहता हूँ कि हम लोग दस साल से शादीशुदा है और हमारी भी वही समस्या रही है जो ज़्यादातर शादीशुदा जोड़ों में होती है। इससे ज़्यादा कुछ नहीं। वह मुझसे शालीनता से पूछता है कि क्या हाल फिलहाल हमने तलाक की बात की थी या कि मेरी बीवी मुझे छोड़ने की सोच रही थी। मैं उससे कहता हूँ कि हमने इस संभावना पर कभी विचार तक नहीं किया और मैं दोबारा कहता हूँ कि सभी जोड़ों को कभी कभी हमारे बीच भी झगड़े होते थे। अक्सर या सिर्फ़ कभी कभी? मैं कहता हूँ। वह मुझसे और भी तहजीब से पूछता है कि क्या उसे संदेह था कि उसकी दोस्त के साथ मेरा मामला चल रहा था। मैं उससे कहता हूँ कि मैं और उसकी दोस्त पहली और आखिरी बार साथ साथ सोए थे। यह कोई सिलसिला या मामला नहीं था। ऐसा तो महज इसलिए हो गया था कि हम में से किसी के पास करने को और कुछ नहीं था। वो थोड़ा उबाऊ सा दिन था। लंच के बाद कोई काम नहीं था और फिर फुसलाने फंसाने का खेल ज़िंदगी में हमेशा कुछ मज़ा ला देता है। इसी के चलते हम दोनों बिस्तर तक आ पहुँचे थे। आप बिस्तर पर किसी के भी साथ इसलिए चले जाते हैं कि वह थोड़ा सा उबाऊ दिन था। मैं उससे कहना चाहता था कि ऐसी चीज़ें उसकी जांच का हिस्सा नहीं है, लेकिन मुझे उसकी मदद चाहिए थी, या हो सकता है बाद में ज़रूरत पड़े। आखिरकार एक अदृश्य सी चीज़ भी तो होती है, एहसानमंदी यानी उपकार बैंक, और मेरे लिए यह हमेशा बड़ा उपयोगी रहा है। यही सोचकर मैंने कहा, हाँ, कभी कभी कुछ करने को न हो, कोई औरत उत्तेजना की तलाश में हो, आप खुद मौज मज़े के मूड में आ जाए, बस उतनी सी बात है। दूसरे दिन दोनों ऐसे पेश आएंगे जैसे कुछ हुआ ही ना हो। ज़िंदगी तो ऐसे ही चलती रहती है। वह मेरा शुक्रिया अदा करता है, अपना हाथ बढ़ाता है और कहता है कि उसकी दुनिया में चीज़ें ऐसी नहीं है। ऊब और नीरसता वैसी ही सहज रूप से बनी रहती है, जैसे कि किसी के साथ बिस्तर पर जाने की इच्छा, लेकिन सब कुछ काबू में रहता है और कोई भी कभी भी अपनी इच्छाओं या मौज के सैलाब में नहीं बहता। कहते कहते वह जुमला कस देता है, शायद कलाकारों की ज़्यादा आज़ादी हासिल है। मैं कहता हूँ कि मैं उसकी दुनिया से परिचित हूँ, लेकिन समाज और लोगों के बारे में अपने अलग अलग नज़रियों के बीच तुलना करने की मेरी कोई इच्छा नहीं। मैं चुप रहता हूँ और उसकी नई चाल का इंतज़ार करता हूँ। जहाँ तक आज़ादी का सवाल है, वह कहता है, वैसे वह थोड़ा सा निराश भी है। लेखक पुलिस अफसर के साथ बहस में पड़ने से इनकार कर रहा है। आप जानने को स्वतंत्र हैं। अब चूंकि आपसे मुलाकात हो गई है, मैं आपकी किताबें पढ़ूंगा। मैंने कहा था कि मैं उनको पसंद नहीं करता, पर सच यह है कि मैंने आपकी एक भी किताब नहीं पढ़ी है। ये शब्द मैं पहली और अंतिम बार नहीं सुन रहा हूँ। इस पूरे मामले ने मुझे कम से कम एक और पाठक तो दिया है। मैं उससे हाथ मिलाता हूँ और चल देता हूँ। मैं आज़ाद हूँ, मैं जेल से बाहर हूँ, मेरी बीवी रहस्यमय हालत में गायब हो गई है। काम के लिए मेरा कोई नियत समय नहीं है। नए लोगों से मिलने में मुझे कोई समस्या नहीं होती। मैं अमीर और प्रसिद्ध हूँ। अगर एस्थर ने मुझे सच में ही छोड़ दिया है तो उसकी जगह मैं जल्दी ही किसी और को पा लूँगा। मैं आज़ाद हूँ, स्वतंत्र हूँ, लेकिन आज़ादी है क्या? अपने जीवन का बड़ा हिस्सा मैंने एक या दूसरी चीज़ों का गुलाम बनकर काटा है, इसीलिए मुझे इस आज़ादी का अर्थ मालूम होना चाहिए। जब मैं छोटा था, तब से ही मैं अपनी आज़ादी को सबसे कीमती चीज़ बनाने के लिए लड़ता रहा हूँ। मैं अपने पिता से लड़ा, जो मुझे इंजीनियर बनाना चाहते थे, लेखक नहीं। स्कूल में मैं लड़कों से लड़ा, भिड़ा, जिन्होंने मुझे अपनी फुहर फब्तियों का निशाना बनाया। कई बार मेरी और उनकी नाकें टूटी, चोटों से खून बहा और कई ऐसी दोपहर दोपहरियों के बाद मुझे अपनी माँ से चोट के निशान छिपाने पड़े, क्योंकि मसले तो मुझे ही हल करने थे ना कि माँ को। तब कहीं जाकर मैं उन लड़कों को यह दिखा पाया कि मारपीट को मैं आँसू बहाए बगैर झेल सकता हूँ। गुजर बसर करने के लिए मुझे काम पाने को लड़ना पड़ा और एक हार्डवेयर स्टोर में मैं एक कारिंदे का काम इसलिए करने लगा ताकि मैं परिवार की ब्लैकमेलिंग से बच सकूँ, जिसका कहना था कि हम तुम्हें जेब खर्च देंगे पर तुम्हें यह और यह करना पड़ेगा। मैं लड़ा, हालाँकि उसमें सफलता नहीं मिली। एक लड़की के लिए जिसे मैं जब किशोर था तब प्यार करता था, वह भी प्यार करती थी। अंत में वह मुझे छोड़ गई क्योंकि उसके माँ बाप ने उसे समझा दिया था कि मेरा कोई भविष्य नहीं है। मैं पत्रकारिता की शत्रुतापूर्ण दुनिया के खिलाफ लड़ा। वो मेरी अगली नौकरी थी जहाँ मेरा बॉस मुझे तीन घंटे तक लटकाए रहा था और मेरी ओर उसे ध्यान तक नहीं दिया, जब तक मैंने उस किताब को जो वह पढ़ रहा था फाड़ना शुरू नहीं कर दिया। उसने मेरी ओर हैरानी से नज़र डाली और देखा कि सामने कोई ऐसा है जो जमकर दुश्मनी का मुकाबला करने की कुव्वत रखता है, जो एक अच्छे संवाददाता की खासियत है। मैं समाजवादी आदर्शों के लिए लड़ा, जेल गया, बाहर निकला और फिर मजदूर वर्ग के हीरो की तरह संघर्ष करता रहा, जब तक जब तक कि बीटल्स को सुनने का मौका नहीं मिला आया और तब तक किया कि रॉक म्यूजिक मार्क्स से ज़्यादा मज़ेदार चीज़ है। अपनी पहली, दूसरी और तीसरी बीवियों से मैं प्यार के लिए लड़ता रहा। अपनी पहली, दूसरी और तीसरी पत्नियों को छोड़ने के लिए मैं हिम्मत जुटाने से लड़ता रहा। मैंने महसूस किया था कि उनके लिए अब मेरा प्यार बचा ही नहीं है। मुझे चलते रहना है जब तक कि मुझे वह न मिल जाए जो मुझे पाने के लिए ही उस दुनिया में भेजी गई थी, और वह इन तीनों में से कोई नहीं थी। मैं अखबार की अपनी नौकरी छोड़ने की हिम्मत बटोरने और किताब लिखने की जोखिम भरी दुनिया में कूदने को लड़ा। मैं अच्छी तरह जानता था कि मेरे देश में लेखक के तौर पर गुजर बसर कर सकना नामुमकिन नहीं है। एक वर्ष बाद ही एक हज़ार पन्ने लिख डालने के बावजूद मैं लिखना छोड़ बैठा। वे एक हज़ार पन्ने इतने महान थे, उनको मैं खुद नहीं समझ पाया।
जब मैं लड़ रहा था, मैंने लोगों को आज़ादी के नाम पर धुआंधार बोलने सुन, बोलते सुना और जिनकी वकालत वो इस अनोखे अधिकार की करते, वो उतने ही ज़्यादा जीवन भर साथ निभाने जैसी कस्मों वाले मामलों में अपने माता पिता की इच्छाओं के गुलाम नज़र आते। वह मसला चाहे बाथरूम की सुविधाओं का हो या डाइट का या आधी अधूरी योजनाओं का या उन प्रेमी प्रेमिकाओं का जो एक दूसरे से नहीं या यह नहीं कह पाते थे कि हमारे बीच सब खत्म हो चुका है और ऐसे हालात के बावजूद वे उन लोगों के साथ लंच डिनर करने को मजबूर होते थे जिन्हें वे पसंद तक नहीं करते। ऐशो आराम के गुलाम, ऐशो आराम के दिखावे, ऐशो आराम के दिखावे के दिखावे के गुलाम, उस ज़िंदगी के गुलाम जिसे उन्होंने नहीं चुना था, बल्कि जिसमें इसलिए रहने का फैसला किया था कि किसी ने उसे समझा दिया था यह सब उनके भले के लिए है और इसीलिए उनके दिन और उनकी रातें एक सी गुजरती जाती थी। वे दिन और रातें जिसमें जोश महज एक किताबी शब्द था या लगातार चलते टेलीविज़न का एक चित्र। और अगर कहीं दरवाजे खुला और वह आ गया, आ गई तो उनके शब्द होंगे, मेरा मन नहीं है, मेरा मूड नहीं है। वे संभवतः कैसे जान सकते हैं कि वे मूड में है या नहीं जब उन्होंने कभी कोशिश ही नहीं की। लेकिन पूछने का कोई मतलब नहीं। सच यह था कि वे हर उस परिवर्तन से डरते थे जो उस दुनिया को अस्त व्यस्त कर देता जिसमें रहने के वे आदी हो चुके थे। इंस्पेक्टर कहता है, मैं आज़ाद हूँ, मैं अब आज़ाद हूँ। आज़ाद मैं जेल में भी था क्योंकि आज़ादी वो चीज़ है जिसको मैं दुनिया में सबसे ज़्यादा महत्व देता हूँ। सही है, इसके चलते मैं वह शराबें पीने लगा जिन्हें मैं पसंद नहीं करता था। वे काम करने लगा जो मुझे नहीं करने चाहिए थे और जिनको मैं दोबारा नहीं करूँगा। इसने मेरी जिस्म और मेरी आत्मा पर दाग छोड़े हैं। Zahir है कि इसका मतलब कुछ लोगों को चोट पहुंचाना भी रहा है। हालाँकि इसके बाद मैंने माफ़ी मांगी है और वो तब जब मैंने समझ लिया कि कामना के अपने पागलपन में दूसरे इंसान को जीवन भर अपनी बात मनवाने को मजबूर करने के सिवा मैं और कुछ भी नहीं कर सकता। मुझे दुखदाई लम्हों का अफसोस नहीं। मैं अपने दागों को मेडलों की तरह धारण करता हूँ। मैं जानता हूँ कि आज़ादी की कीमत उतनी इतनी ही ऊँची है जितनी कि ग़ुलामी की। अंतर केवल यह है कि आप खुशी से एक मुस्कान के साथ उसकी कीमत अदा करते हैं, तब भी जब मुस्कान आंसुओं से धुंधली पड़ जाती है। मैं पुलिस स्टेशन से निकल आता हूँ। बाहर एक खूबसूरत दिन है। इतवार है, धूप फैली है। यह मेरी मनोदशा को Zahir नहीं करता। तसल्ली के कुछ शब्दों और फूलों के गुच्छों के साथ मेरा वकील मेरा इंतज़ार कर रहा है। वह कहता है कि सारे अस्पतालों और मुर्दा घरों को उसने फ़ोन किया था। या आप तब करते हैं जब कोई घर नहीं लौटता। लेकिन अभी तक एस्थर का कोई पता नहीं चला। वह कहता है कि जैसे तैसे उसने पत्रकारों को यह पता लगाने से रोक रखा था कि मैं हिरासत में रखा गया था। वह कहता है कि उसे उसे मुझसे बात करने की ज़रूरत है जिससे कि एक कानूनी रणनीति तैयार की जा सके, ताकि अगर आगे कोई आरोप लगता है तो मैं अपना बचाव कर सकूँ। उसने जो परेशानियाँ मोल ली, उसके लिए मैं उसका शुक्रिया अदा करता हूँ। मुझे पता है कानूनी रणनीति तैयार करने में दरअसल उसे कोई दिलचस्पी नहीं है। बात इतनी सी है कि वह मुझे अकेला नहीं छोड़ना चाहता था, क्योंकि उसे विश्वास नहीं कि अब मैं क्या करूँगा। क्या मैं बहुत पी लूँगा और फिर गिरफ़्तार हो जाऊँगा? क्या मैं कोई गड़बड़ करूँगा? मैं उससे कहता हूँ कि मुझे कोई ज़रूरी काम निपटाना है और कि हम दोनों अच्छी तरह जानते हैं कि कानून मेरे आड़े नहीं आ रहा है। वह ज़ोर देता है, पर मैं उसके लिए कोई रास्ता नहीं छोड़ता। आखिरकार मैं एक आज़ाद आदमी हूँ। आज़ादी, बुरी तरह से अकेला रहने की आज़ादी। मैं पेरिस के मुख्य चौक के लिए टैक्सी लेता हूँ और आर्क डी ट्रियोम्फे के साथ छोड़ने को कहता हूँ। चैम्पस एलिसिस से मैं नीचे होटल ब्रिस्टल की ओर चलता हूँ, जहाँ मैं और एस्थर गर्म चॉकलेट पीने के लिए तब हमेशा मिलते थे। जब हम में से कोई एक विदेश यात्रा से लौटता था, यह हमारा घर वापसी का रिवाज था। एक गोता उस प्यार में जो हमें साथ बांधे रखता था, हालाँकि ज़िंदगी हमें कई उल्टे सीधे रास्तों पर भेजती रही थी। मैं चलता रहता हूँ, लोग मुस्कुरा रहे हैं, बच्चे खुश हैं कि सर्दियों के बीच उनको बसंत के ये कुछ घंटे मिल गए हैं। ट्रैफ़िक आसानी से चल रहा है, सब कुछ व्यवस्थित लगता है, सिवा इसके कि किसी को मालूम नहीं कि अभी अभी मैंने अपनी बीवी खो दी है। वे नहीं जानने का दिखावा तक करते नहीं लगते, वे परवाह तक नहीं करते, वे उस दर्द को महसूस नहीं करते जिसमें मैं हूँ। उन सबको महसूस करना चाहिए कि मेरी आत्मा का प्यार ऐसे खोता जा रहा है जैसे कि खून रिस रहा हो, पर वे लोग अपनी मामूली सी दयनीय ज़िंदगियों में डूबे हुए हंस रहे हैं जो उन्हें हफ्तों के आखिरी दिनों में ही हासिल होती है। क्या बेतुका ख्याल है, जिन लोगों के पास से मैं गुजरता हूँ उनमें से अनेक लोग की आत्माएँ भी चिथड़े चिथड़े होनी चाहिए, लेकिन मुझे नहीं पता कि वे कैसे और कितना भुगत रहे हैं। मैं एक बार में मैं जाता हूँ और कुछ सिगरेट खरीदता हूँ। वह व्यक्ति मुझे जवाब अंग्रेज़ी में देता है। केमिस्ट की दुकान पर मैं अपनी पसंद की पेपर पेपरमिंट लेने जाता हूँ।
और सहायक मुझसे अंग्रेज़ी में बात करता है। दोनों बार मैंने सामान फ्रांसीसी में मांगा था। होटल पहुँचने से पहले मुझे दो लड़का रोकते हैं जो अभी अभी तुलूज़ से आए हैं और एक ख़ास दुकान ढूंढ रहे हैं। उन्होंने बहुत से लोगों से पूछा, पर कोई समझ नहीं पाता कि वे क्या कर रहे हैं। यह क्या हो रहा है? मेरी गिरफ्तारी के 24 घंटों के भीतर चैम्पस एलिसिस की भाषा क्या इतनी बदल गई है? पर्यटन और पैसा चमत्कार कर सकते हैं, पर यह कैसे हुआ कि मैंने इस चीज़ पर ध्यान ही नहीं दिया? साफ है कि गर्म चॉकलेट पीने को मैं और एस्थर यहाँ बहुत समय से नहीं मिले थे। हालाँकि इस दौरान हम अलग अलग कॉफ़ी बाहर रह रहे थे और इस बीच कई बार हम लौटे थे। जीवन में कुछ अधिक ज़रूरी हमेशा बना रहता है। कुछ ऐसे काम हमेशा रहते हैं जिनको टाला नहीं जा सकता। पर यह तय है कि डिनर हम अगली बार फिर चॉकलेट ज़रूर पिएँगे। जल्दी लौट आऊँगा। आज मेरा एक ख़ास इंटरव्यू है। सच में वह बहुत ज़रूरी है और आज मैं तुम्हें एयरपोर्ट से ले, से लेने आ पाऊँगा। टैक्सी ले लेना, मेरा मोबाइल ऑन है। अगर कुछ अर्जेंट हो तो बात कर लेना, नहीं तो मैं रात को मिलूँगा। मेरा मोबाइल मैं उसे जेब से निकालता हूँ और तत्काल चालू कर देता हूँ। वह कई बार बजता है, मेरा दिल दौड़ने लगता है। नन्ही सी स्क्रीन पर मैं लोगों के नाम देखता हूँ जो मुझसे संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं, पर मैं किसी को जवाब नहीं देता। मैं किसी अनजान नंबर को दिखने की आशा करता हूँ क्योंकि यह उसी का होगा। केवल बीस लोग ही मेरा नंबर जानते हैं और उन्होंने इसे किसी और को न देने की कसम खाई है। वह नंबर नहीं आता, बस दोस्तों या भरोसेमंद सहयोगियों के ही नंबर आते हैं। वे जानने को उत्सुक होंगे कि क्या हुआ, वे मदद करना चाहते होंगे, पर कैसे? वे पूछना चाहते होंगे कि क्या मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत है। टेलीफोन बजता रहता है। क्या मुझे जवाब देना चाहिए? क्या मुझे इनमें से कुछ लोगों से मिलने की बात सोचनी चाहिए? जब तक यह न समझ लूँ कि हो क्या रहा है, तब तक मैं अकेला रहना तय करता हूँ। मैं होटल ब्रिस्टल पहुँचता हूँ, जिसमें एस्थर ने हमेशा पेरिस के कुछ होटलों में नायाब बताया है, जहाँ ग्राहकों के साथ आश्रय की तलाश में घर तलाशते बेघर लोगों के बजाय मेहमानों जैसे व्यवहार किया जाता है। मेरा अभिवादन ऐसे होता है जैसे कि मैं परिवार का कोई मित्र हो। मैं एक बहुत खूबसूरत दीवार घड़ी के पास वाली मेज चुनता हूँ, पियानो सुनता और बाग की ओर देखता हूँ। विकल्पों पर सोचने के लिए मुझे व्यवहारिक होने की ज़रूरत है। आखिरकार जीवन चलता रहता है। मैं कोई पहला या आखिरी इंसान तो नहीं जिसकी पत्नी छोड़ गई।
हो, लेकिन क्या यह धूप भरे एक खूबसूरत दिन भी होना था, जब सड़क पर हर कोई मुस्कुरा रहा था, बच्चे गा रहे थे, बसंत के पहले संकेत दिखने शुरू ही हुए थे, सूरज चमक रहा था, ड्राइवर पैदल चलने वाले की क्रॉसिंग पर रुक रहे थे। मैं एक नैपकिन उठाता हूँ, मैं इन विचारों को कागज़ पर दर्ज करता जा रहा हूँ। भावुकता को एक ओर रखकर मुझे यह देखना चाहिए कि आखिर मुझे करना क्या है। इस संभावना पर सोचूं कि उसका वाकई अपहरण हो गया है और इस क्षण उसका जीवन खतरे में है, यह कि मुझे उसके पति और जीवन साथी को उसकी खोज के लिए आकाश पाताल एक कर देना चाहिए। इस संभावना का उत्तर वह अपने साथ अपना पासपोर्ट ले गई है। पुलिस यह नहीं जानती, पर अपने साथ वह अपनी कई निजी चीज़ें भी ले गई है। इसके पर्स से तरह तरह के पवित्र संतों की तस्वीरें भी है जो वह विदेश जाते हुए हमेशा साथ ले जाती है। उसने अपने बैंक से पैसे निकाले थे। वह साफ तौर पर मुझे छोड़ने की तैयारी कर रही थी। इस संभावना पर विचार करें कि उसने किसी के वादे पर विश्वास किया था और वह किसी जाल में फंस गई है। उत्तर, पहले भी उसने अपने को अक्सर खतरनाक स्थितियों में डाला है। यह उसके काम का हिस्सा था। लेकिन ऐसे हर मौके पर हमने उसे सावधान किया था, क्योंकि वह केवल मुझ पर ही पूरा भरोसा कर सकती थी। वह मुझे बता देती थी कि वह कहाँ जाएगी, किससे मिलेगी। हालाँकि मुझे परेशानी में नहीं डालने के लिए वह आमतौर पर व्यक्ति के उपनाम का इस्तेमाल करती थी, और यह कि अगर वह एक निश्चित समय तक नहीं लौटती तो मुझे क्या करना चाहिए। वह अपने किसी मुखबिर से मिलने की योजना नहीं बना रही थी। और अब यह संभावना कि उसे कोई दूसरा आदमी मिल गया है। प्रतिक्रिया, कोई प्रतिक्रिया नहीं। तमाम अनुमानों में बस इस संभावना का ही कोई मतलब निकलता है, पर फिर भी मैं यह तस्वीर नहीं कर सकता कि वह इस तरह से मुझे कोई कारण बताए बगैर छोड़कर चली जाएगी। एस्थर और मैंने हमेशा गर्व किया है कि हम जीवन की तमाम कठिनाइयों का मुकाबला साथ साथ करते हैं। हमने परेशानियाँ झेली है, लेकिन कभी एक दूसरे से झूठ नहीं बोला। हालाँकि किसी के साथ हम बिस्तर होने वाली बात का जिक्र करना हमारी सच्चाई वाले अहद का हिस्सा नहीं था। मैं जानता था कि इस मिखाइल नाम के इंसान से मिलने के बाद वह बहुत बदल गई थी, लेकिन इससे विवाहित जीवन पर का तार तोड़ देने वाला तर्क सही नहीं ठहरता जो दस साल पुराना था। अगर वह उसके साथ सोई भी हो और उसे प्यार भी करने लगी हो तो भी क्या वह उस सारे समय को नहीं तोलेगी जो हमारे साथ गुजारा है, और हर उस सफलता को नहीं आंकेगी जो हमने जोखिम उठा उठा कर हासिल की थी और उन तक अब हम वापस नहीं लौट सकते। वह जहाँ चाहती सफ़र करने को स्वतंत्र थी। वह आदमियों से, फौजियों से घिरी रहती जिन्होंने किसी औरत को सदियों से नहीं देखा होता। लेकिन मैंने कभी कोई सवाल नहीं पूछा और उसने भी मुझे कभी कुछ नहीं बताया। हम दोनों स्वतंत्र थे और अपने इस गर्व पर गर्व था, लेकिन एस्थर छोड़ गई और जो सुराग उसने छोड़े वो केवल मुझे दिखाई पड़ते थे, मानो वो कोई गुप्त संदेश हो और कहते हो, मैं छोड़ रही हूँ।